एलो स्टुडेंट, स्कूल अपस्पन्दान अकाड़मी, तोड़े भी विल रीद अबाउट नाउन, नाउन मींज संग्या, नाउन की नाउन इन वर्ड, दुनिया में जो भी चीज है, विजीवल है, नॉन विजीवल है, वो दिखाई देती है, नई दिखाई देती है, नाउन कोई things हो सकता है, कोई place भी हो सकता है, कोई person हो सकता है, कोई animals भी हो सकता है, और कोई emotion भी हो सकता है Now we have to define the noun, definition of noun, a noun is the name of any person, place, animals or thing, now we will know its definition in Hindi संग्या किसी ब्यक्ति, बस्तू, इस्थान या भाव के नाम को हम संग्या कहते है, for example Name में क्या आजाएगा, मेरा नाम, आपका नाम या किसी पर्चन का नाम, for example, Mohan, Gita, Babita अब हमारा place में क्या आजाएगा, किसी स्थान का नाम, तो दहली, बोपाल, आगरा Animals में क्या आजाएगा, किसी जानवर का नाम, तो cow, cat, dog, rabbit, etc अब things में क्या आजाएगा, table, chair, pen, pencil Now we will read the types of noun, how many types of noun are there, noun कितने परकार के होते है There are five types of noun, first होता है proper noun, दूसरा होता है common noun, third होता है collective noun, fourth होता है absent noun, और five होता है material noun उमारा फस्त नाउन है, प्रॉपर नाउन, उसको हम क्या बोलते हैं, बेप्ति बाचा संग्या, सेकेंड होता है, कॉमन नाउन, उसको बोलते हैं, जाति बाचा संग्या, थर्ड होता है, कलेक्टिब नाउन, उसको बोलते हैं, समग बाचा संग्या, फूर्थ होता है, एबस् लग्सो नाओ